लड़कों की चीजें जिस तरह से लड़कियां स्टाइलिश कपड़े पहन कर और मेकप करके लड़कों को रिश्धाने की कोशिश करती हैं ठीक उसी तरह है लड़के भी अपने स्टाइल से लड़कियों को अपनी ओर आकरशित करने में पीछे नहीं हैं अकर्शिद करती हैं लड़कों की चीज़ें जो लड़कियों को आकर्शिद करती है देशेक, देशट और जीन्स का कॉम्बिनेशन अधिकांच लड़कों पर वाइट शर्ट के साथ ब्लु जीन्स बहुत ही अच्छा लगता है यह एके वरग्रीन कॉम्बिनेशन है जिसे लड़के बिना सोचे समझे ट्राइ कर सकते हैं वाइट शर्ट और ब्लू जीन्स का कॉम्बिनेशन लड़कियों को अपनी तरफ आकरशित करता है दो देश शर्ट के स्लीवस को रोल करना अकसर लड़के ऑफिस में शर्ट, पैंट और टाई पहन कर नजर आते हैं ऐसे में अगर लड़के ऑफिस के बाहर निकलने के बाद अपने शर्ट के स्लीवस को थोड़ा सा रोल कर लेते हैं तो उनका आकरशन और बढ़ जाता है जो लड़कियों को आकरशित करने के बेहत काम आता है। तीन देश लड़कों के चिनोस पैंट्स चिनोस पैंट्स का ट्रेंड इन दिनों जोरों पर है इसलिए ज्यादतर लड़के चिनोस ही पहनना पसंद करते हैं। अगर आप भी जीन्स पहन कर बोर हो गए हैं और कुछ हट के पहनना चाहते हैं तो फिर चिनोस पैंट्स ट्राय करें। ये भी लड़कियों को आकरशित करने में काफी मदद करता है। चार देश लड़कों के क्लासी जूते जब भी लड़कियां लड़कों से मिलती हैं तो उनका ध्यान लड़कों के जूतों पर जरूर जाता है। भी शामिल करें. छे देश लड़कों के ये खास टी-शिर्ट हेनली. लड़कों के रेगलर टी-शिर्ट से काफी अलग और अट्रैक्टिव होते हैं क्यूंकि इन में कॉलर नहीं होते. हेनली में सामने की तरफ टीन से चार बटन्स होते हैं. इसे खाकी या कारगो पैंट्स क साथ पहनने का मजा ही कुछ और है. अगर आप भी किसी बड़ी पार्टी या शादी में जा रहे हैं तो फिर रेगलर जीन्स और शर को पहनना अवोईड करें. ऐसे खास मौकों पर अच्छी फिटिंग वाला सूट पहनें. ये आपको कम्प्लीट और क्लासी लुक देगा. आठ देश वी गर्दन वाला सूटर सर्दियों के मौसम में अगर आप सूटर पहनते हैं तो फिर आपको राउंड मेक की जगह वी गर्दन वाला सूटर पहनना चाहिए. इसे आप चाहें तो कलर वाले शर के साथ या फिर पोलो टी शर के साथ पहन सकते हैं. लड़कों का यह स्टाइल लड़कियों को काफी पसंद आता है. नौदैश लड़कों का ओवराल लोग लड़कियां लड़कों के ओवराल लोग पर ध्यान देती हैं. इसलिए घर से बाहर निकलने से पहले क्लीन शर्ट पहने, बालों को अच्छे से सेट करें, आप चाहें तो दाड़ और हैंडर समलुक देखकर लड़कियां खुद बखुद आपके पास चलकर आएंगी.